नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। पटना के इस स्टेडियम में होगा Ranji Trophy. Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिलवाने अकेले निकला ये शख्स। पटना के इस स्टेडियम में होगा Ranji Trophy. Tejashwi Yadav और राजश्री की पहली सालगिरह आज। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आज से टी ट्वेंटी सीरीज का आगाज। के साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। नए साल के स्वागत के लिए Patna-Zoo व Eco Park में कराए advance booking. कुछ ही दिनों में नए साल का आगाज होने वाला है और ऐसे में इसके स्वागत के लिए Patna-Zoo व Eco Park अपनी तैयारियों में जुट गया है। बता दें कि इस बार ऐसी उम्मीद की जा रही है कि Eco Park में कम से कम पचास हजार लोग आएंगे, इसलिए यहां एक जनवरी को सात अतिरिक्त टिकट काउंटर लगाए जाएंगे, जिससे लोगों को ज्यादा समय टिकट लेने में न बिताना पड़े। वहीं टिकट की कीमतों में भी सिर्फ उस दिन के लिए बदलाव किया जाएगा। बता दें कि एक जनवरी को टिकट पच्चीस से पचास रुपए तक में मिलेंगे। इसके साथ ही अगर Patna-Zoo की बात करें तो Patna-Zoo में जल्द ही advance booking की सुविधा लोगों के लिए शुरू कर दी जाएगी। इस दिन जू घूमने वाले आने वाले लोगों को पुराने जानवरों के साथ साथ नए जानवर देखने को भी मिल सकते हैं। अर्जेंट Hearing के दायर याचिका पर बिहार में निकाय चुनाव पर एस सी में सुनवाई आज। बीते बुधवार को बिहार में होने वाले निकाय चुनाव को लेकर कोर्ट में यह गुहार लगाई गई थी कि इस पर जल्द से जल्द सुनवाई की जाए। जानकारी के लिए बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इस मामले पर सुनवाई की तारीख बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस निर्धारित की गई थी, लेकिन याचिकाकर्ता ने कोर्ट से यह कहकर याचिका दाखिल करवाई कि बीस दिसंबर से पहले निकाय चुनाव का पहला चरण संपन्न हो जाएगा, इसलिए इस पर जल्द से जल्द सुनवाई की जाए और निकाय चुनाव पर रोक लगाई जाए। जानकारी के लिए बता दें कि निकाय चुनाव का पहला चरण का मतदान अठारह दिसंबर को और मतगणना बीस दिसंबर को होगा, तो वहीं दूसरे चरण का मतदान अट्ठाईस दिसंबर को और मतगणना तीस दिसंबर को करवाई जाएगी। गोपालगंज का शिक्षक निकला भूमाफिया। बिहार के गोपालगंज जिले की मांझा अंचल अंतर्गत लट्टूहाता गांव में एस डी एम डॉक्टर प्रदीप कुमार और उनकी टीम के द्वारा एक शिक्षक संतोष मेहता के निजी घर में छापेमारी की गई, जिसमें यह पाया गया कि यह शिक्षक भू माफिया है। बता दें कि इस शिक्षक के खिलाफ जमीन के दलाली से जुड़ी शिकायत की गई थी, जिसके बाद एस डी एम के द्वारा लगातार उनके तीन आलीशान मकानों पर छापेमारी की गई। इस छापेमारी में कई बंडल सरकारी जमीन के दस्तावेज, बंदोबस्त पंजी, सी ओ मांझा का मुहर, सादा स्टाम्प के साथ भू लगान रसीद, नगद समेत कई चीजें बरामद की गई है। हालांकि इस दौरान शिक्षक संतोष महतो वहां से फरार था। मोती झील पर हाईकोर्ट ने जताया असंतोष। पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ के द्वारा अधिवक्ता कुमार अमित की जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए मोतीहारी शहर में अवस्थित मोती झील की दयनीय रखरखाव और प्रशासनिक उपेक्षा पर गहरा असंतोष जताते हुए राज्य के प्रमुख सचिव को यह निर्देश दिया है कि जल्द से जल्द इस मसले पर बैठक आयोजित कर अधिकारियों से बातचीत की जाए और इस झील को अतिक्रमण मुक्त और जीर्णोद्धार कराने पर कार्रवाई की जाए। बता दें कि यह बैठक प्रधान सचिव, नगर विकास विभाग, पर्यटन, जल संसाधन, वन विभाग इत्यादि के साथ आयोजित की जाएगी। कोर्ट ने निर्देश दिया है कि अगली सुनवाई तेईस दिसंबर दो हज़ार बाईस को कार्रवाई का रिपोर्ट सौंपा जाए। पटना के इस स्टेडियम में होगा Ranji Trophy.
घरेलू क्रिकेट की सबसे बड़ी टूर्नामेंट मानी जाने वाली Ranji Trophy का आयोजन पटना के सबसे पुराने और प्रमुख मोइनुल हक स्टेडियम में होना था, लेकिन इस स्टेडियम की स्थिति खराब होने के कारण पटना में होने वाले इस मैच पर रद्द होने का खतरा मंडरा रहा था, लेकिन अब यह संकट टल गया है। बता दें कि अब यह मैच पटना के मोइनुल हक स्टेडियम में न होकर ऊर्जा स्टेडियम में खेला जाएगा। जानकारी के लिए बता दें कि Ranji Trophy के पहले मैच में बिहार की टीम का सामना अरुणाचल प्रदेश की टीम से होगा, जो कि तेरह दिसंबर को खेली जाएगी। kudhani में JDU की हार दो हज़ार चौबीस चुनाव से पहले बीजेपी के लिए अच्छा संकेत। बिहार के kudhani सीट पर JDU के हार के बाद नीतीश कुमार और Tejashwi Yadav की जोड़ी पर सवाल उठाने लगे हैं, तो वहीं दूसरी ओर kudhani में JDU की हार को दो हज़ार चौबीस चुनाव से पहले बीजेपी के लिए अच्छा संकेत माना जा रहा है। बता दें कि प्रदेश नेताओं से लेकर पीएम नरेंद्र मोदी तक अपनी इस जीत को दो हज़ार चौबीस के लोकसभा और दो हज़ार पच्चीस के विधानसभा चुनाव के लिए काफी अच्छा मान रहे हैं। बीजेपी का कहना है कि महागठबंधन में सात पार्टियां हैं, लेकिन बीजेपी अकेले इनसे लड़ रही है। ऐसे में kudhani में हुई हमारी यह जीत सुनिश्चित करती है कि आगे आने वाले चुनाव में भी हमारी पार्टी मजबूती के साथ जीतेगी। वहीं kudhani में JDU के इस हार के लिए JDU नेताओं के द्वारा अलग अलग वजह बताया जा रहा है। बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलवाने अकेले निकला ये शख्स। काफी लंबे समय से यह मांग की जा रही है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए। वहीं एक बार फिर बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलवाने के लिए एक आम नागरिक के द्वारा मांग की जा रही है। बता दें कि बिहार के इस आम नागरिक का नाम सुनील कुमार गुरु है। वंसीरगंज के सुनील कुमार गुरु बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलवाने के लिए और नंबर वन पर लाने के लिए हाथ में तिरंगा, सिर पर बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलवाने वाली टोपी और अपने मजबूत इरादे के साथ यात्रा पर निकल पड़े हैं। फिलहाल वे अपने यात्रा के दौरान भागलपुर पहुंचे हैं। बता दें कि वह इस यात्रा के दौरान करीब दो करोड़ लोगों को हस्ताक्षर लेंगे, जो इस बात का प्रमाण होगा कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाना चाहिए। Tejashwi Yadav और राजश्री की पहली सालगिरह आज। आज का दिन बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav के लिए बेहद खास है। बता दें कि आज यानी नौ दिसंबर को Tejashwi Yadav और उनकी पत्नी राजश्री की पहली शादी की सालगिरह है। इसी मौके पर Tejashwi Yadav सिंगापुर से दिल्ली आ पहुंचे हैं और आज दिल्ली में ही वह अपनी पत्नी राजश्री के साथ अपनी सालगिरह मनाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज के दिन ही दो हज़ार इक्कीस में Tejashwi Yadav और राजश्री एक दूसरे के साथ दिल्ली में शादी के बंधन में बंधे थे। बता दें कि Tejashwi Yadav अपनी पत्नी को लकी लेडी मानते हैं। शादी के कुछ महीनों बाद ही उन्हें बिहार के उप मुख्यमंत्री की कुर्सी मिल गई। कांग्रेस ने बताया kudhani में JDU की हार की वजह। बिहार के kudhani विधानसभा उपचुनाव में JDU के हार मिलने पर कांग्रेस ने इसके पीछे की वजह बताई है। बता दें कि बिहार विधानसभा में कांग्रेस विधायक दल के नेता अजीत शर्मा ने JDU को हारने की वजह शराबबंदी को बताया है। उन्होंने कहा कि जब नीतीश कुमार बीजेपी से अलग हुए तो बीजेपी ने लोगों को शराबबंदी पर भड़काना शुरू किया। बीजेपी ने ताड़ी को शराबबंदी से बाहर करने की बात कही और पासी समाज को बरगलाने का काम किया और यही वजह है कि kudhani विधानसभा उपचुनाव में JDU को बीजेपी से हार का सामना करना पड़ा। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि बिहार में शराबबंदी लागू है, लेकिन फिर भी यहाँ शराब मिल रहा है। इसके पीछे केवल भ्रष्ट पदाधिकारियों का हाथ है, वे सभी तस्करों से मिले हुए हैं। JDU का दस और ग्यारह दिसंबर को राष्ट्रीय अधिवेशन। ललन सिंह को JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में चुन लिया गया है। हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। बता दें कि इस बात की आधिकारिक घोषणा दो दिनों के कार्यक्रम में दस दिसंबर को राष्ट्रीय अधिवेशन में की जाएगी। वहीं इसका दूसरा खुला अधिवेशन ग्यारह दिसंबर को पटना के कृष्ण मेमोरियल हॉल में आयोजित किया जाएगा। इस दौरान कार्यक्रम में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समेत JDU के सभी नेता मौजूद होंगे। बता दें कि इस अधिवेशन की बैठक में उन सभी बातों पर चर्चा की जाएगी जो JDU के लिए राज्य में और राज्य के बाहर फायदेमंद साबित हो सकता है। JDU के राष्ट्रीय सचिव के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस अधिवेशन में दो हज़ार चौबीस में होने वाले लोकसभा चुनाव में JDU की भूमिका के बारे में चर्चा की जाएगी। kudhani में मिली हार के बाद सामने आया तेजस्वी की पहली प्रक्रिया। बिहार के kudhani में हुए kudhani विधानसभा उपचुनाव में महागठबंधन को हार मिलने पर Tejashwi Yadav के द्वारा सिंगापुर से लौटने के दौरान अपनी पहली प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मैं फ्लाइट में था तो मुझे इस बात की जानकारी अभी मिली, लेकिन हार में ज्यादा वोट का फासला नहीं है, इसलिए बीजेपी को बोलने दीजिए। लेकिन उन्हें इतना ध्यान रखना चाहिए कि उन्हें सिर्फ kudhani के रिजल्ट से सब कुछ डिसाइड नहीं कर लेना चाहिए, बल्कि उन्हें इसके लिए चिंता होनी चाहिए। Tejashwi Yadav ने कहा कि मोकामा के चुनाव में तो बीजेपी के द्वारा एक शब्द नहीं बोला गया था। दस लाख की नौकरी के वादे पर बोले Prashant Kishore. महागठबंधन सरकार के द्वारा दस लाख नौकरी देने को लेकर चुनावी राजनीतिकार रणनीतिकार Prashant Kishore ने जनसुराज अभियान यात्रा के दौरान लोगों को संबोधित करते हुए नीतीश कुमार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि Tejashwi Yadav ने कहा था कि सत्ता में आते ही वो दस लाख नौकरियां देंगे, पर उन्हें अब सत्ता में महीनों हो गए हैं। क्या उनकी कलम टूट गई है या स्याही सूख गई है? Tejashwi Yadav की कोई वैल्यू नहीं है। इसके अलावा नीतीश कुमार ने भी पटना के गांधी मैदान में कहा था कि वे दस लाख नौकरी देंगे। नीतीश कुमार पंद्रह साल से बिहार की सत्ता में विराजमान है, तो उन्होंने इतने सालों तक दस लाख नौकरी क्यों नहीं दी? भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आज से टी ट्वेंटी सीरीज का आगाज। भारतीय महिला टीम और ऑस्ट्रेलियाई महिला टीम के बीच आज से पांच मैच की टी ट्वेंटी सीरीज का मुंबई से आगाज होने जा रहा है। जानकारी के लिए बता दें कि पहले दो मैच की मेजबानी डीवाई पाटिल स्टेडियम को मिली है। वहीं सीरीज के अन्य तीन मुकाबले ब्रेबॉर्न स्टेडियम में होंगे। हालांकि इस दौरे की शुरुआत टीम इंडिया मुश्किलों के साथ करेगी। बताते चले कि अब तक भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टी ट्वेंटी में कुल पच्चीस मैच खेले गए हैं, जिनमें से अठारह मैचों में ऑस्ट्रेलिया ने अपना दबदबा बनाया हुआ है। जानकारी के लिए बता दें कि भारतीय महिला टीम और ऑस्ट्रेलियाई महिला टीम के बीच का पहला टी ट्वेंटी मैच आज शाम सात बजे मुंबई के डीवाई पाटिल स्पोर्ट्स एकेडमी में खेला जाएगा।
जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह दो रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो पांच रुपए प्रति लीटर की दर से बिक रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है लाल बाबू, मृत्युंजय कुमार, कुश कुमार यादव, नुनू गोलू कुमार, रंजीत मिश्रा, मुटु रंगीला, उमेश ऋषिदेव, अनवर करीम खान, भान प्रकाश मौर्य, मोहम्मद सकीर हुसैन, अखिलेश यादव, दीपक कुमार, के के सिन्हा, मोहम्मद नौशद राजा। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, नए साल के लिए आपकी तैयारी कैसी चल रही है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।